Hello friend, welcome to glamorousbeautygate. आज हम रूखी त्वचा यानी dry skin के लिए बेस्ट face wash के बारे में बात करते हैं। बदलता मौसम, प्रदूषण, धूल मिट्टी और पसीना त्वचा पर कई प्रकार के हानिकारक प्रभाव डाल सकते हैं। उन्हीं में से एक है त्वचा का रूखापन। इस दौरान कई बार समझ ही नहीं आता कि त्वचा के रूखेपन को दूर करने के लिए क्या उपाय किया जाए, साथ ही कौन सी क्रीम या dry skin के लिए face wash अपनाया जाए जो केमिकल रहित और त्वचा के लिए फ़ायदेमंद हो। ऐसे में Bella Vita organic anti blemish pigmentation removal face wash use कर सकते हैं। कंपनी के अनुसार इसे प्राकृतिक सामग्रियों और शुद्ध चांदी से बनाया जाता है। यह हर्बल face wash को उपयोग करने से त्वचा में चमक आ सकती है, साथ ही पिगमेंटेशन जैसी समस्या को दूर करने में भी मदद मिल सकती है। यह face wash त्वचा में नमी को भी बढ़ा सकता है और त्वचा को पोषण प्रदान करने में फ़ायदेमंद हो सकता है। फिर भी इसे उपयोग करने से पहले कोहनी पर एक पैच टेस्ट ज़रूर कर लें। और यह त्वचा के रूखेपन को कम करने में मदद कर सकता है। इसे प्राकृतिक उत्पादों से बनाया गया है और त्वचा के काले धब्बों को दूर करने में मददगार है। हाँ, लेकिन यह अन्य face wash की तुलना में थोड़ा महंगा पड़ता है। त्वचा का रूखापन एक आम समस्या है। इससे बचने के लिए ज़रूरी है त्वचा की सही देखभाल और त्वचा की गंदगी को हटाने के लिए सही face wash. आपको face wash ऐसा लेना चाहिए जो त्वचा को सूट करे। कई बार गलत चुनाव त्वचा के लिए हानिकारक हो सकता है। इसके अलावा कोई भी प्रोडक्ट हर किसी को एक जैसा फ़ायदा नहीं पहुंचा सकता। और यह जानना भी ज़रूरी है कि प्रोडक्ट को बनाने के लिए उसमें क्या-क्या मिलाया गया है। कुछ प्रोडक्ट्स में केमिकल होते हैं जो परेशानी का कारण बन सकते हैं। इससे जानने के लिए आप प्रोडक्ट के लेबल पर लिखी सामग्रियों को ज़रूर चेक करें। और इस बात का ध्यान भी रखें कि यह United States Department of Agriculture द्वारा प्रमाणित ऑर्गेनिक लेबल है या नहीं। साथ ही जहां से आप प्रोडक्ट को खरीद रहे हैं, क्या वह प्रमाणित विक्रेता है? यदि नहीं तो आपको प्रोडक्ट से किसी भी प्रकार की हानि हो सकती है या फिर आपको नकली प्रोडक्ट भी मिल सकता है। इसलिए विश्वसनीय दुकानदार से ही face wash खरीदें। तो फ्रेंड, इसकी जानकारी यहीं पूरी होती है। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की जानकारी आप तक पहुंच सके।